दोस्तों नमस्कार, मैं रोहित शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Hindustan 9। आज 12 तारीख है और संभावित सभी नामांकन भरे जा चुके हैं और मेरे साथ अभी कांग्रेस से प्रत्याशी धर्म सिंह छोक्कर हैं, जो हाल में विधायक भी हैं। गांव में घूम रहे हैं और अभी लगभग 8 बज चुके हैं, हल्की हल्की बारिश भी है और अपने डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं। धर्म सिंह जी, कैसा चल रहा है? आज पहला दिन है शायद कैंपेनिंग का, नामांकन हो गया था, किस तरह का लोगों का रिस्पॉन्स मिल रहा है?
देखिए, आज जो मैं पहली बार मैंने कैंपेन शुरू किया है, एक अपने आप में रिकॉर्ड है। मैंने चार चुनाव, तीन चुनाव मैंने लड़े, चौथा लड़ रहा हूँ। एक पहले बड़े भाई सहेंद्र सिंह सिंह लड़ा था। जो उत्साह, जो जज्बा, जो जुनून मैं पहली बार देखने को मिला मैंने, नौजवान, बूढ़ा, लेडीज़, बहनें, बच्चे, छोटे छोटे बच्चों में जोश भरा पड़ा। तो आज का जो हमारा चुनाव है बहुत बड़ी अच्छी स्टेज पर है। एक तरफा समालखा में कांग्रेस पार्टी की लहर है।
मनमोहन भड़ाना भी आज नामांकन भर के आए, उन्होंने भी एक भीड़ जुटाई और लोगों ने एक सवाल भी किया कि आपने चुपचाप नामांकन भर दिया और बाकी जो लोग भर रहे हैं वो भीड़ जुटाकर नामांकन भर रहे हैं। इतना शांतिपूर्ण तरीके से नामांकन और कैंपेन भी ऐसे ही चल रहा है चुपचाप सा, इसके पीछे भी कोई स्ट्रेटजी है क्या? कोई नई राजनीति अब की बार कर रहे हैं धर्म सिंह छोक्कर?
देखिए, नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, लेकिन हमारा जो देखो मेरी आदत है, मैं कभी भी जो भीड़ इकट्ठी करने का मैं एक ही बात करता हूँ, मैं लोगों के दिलों पर राज करता हूँ और लोग मेरे दिल पर राज करते हैं। कोई अलग एटीट्यूड, को कहीं से बुलाना, कोई बाहर से बुलाना, कोई यूपी से बुलाना, कोई हरियाणा से बुलाना, मेरा तो ये सामने जितने हमारे कैंडिडेटों की नॉमिनेशन फाइल पे भीड़ इकट्ठी होती है ओरिजिनल, उतनी मेरी कंपेन में गांव में इकट्ठी होती है। आप देखिए में बच्चे कहते हैं जी, मैं कई दो नौजवान कुछ कह रहे थे बच्चे जी आपको अपना अब अगला आपका यहाँ का गांव का प्रोग्राम कम हो गया, ये क्या था? जी हमने तो ये तो हमने सोचा वैसे कहता बड़ा प्रोग्राम तो हम दोबारा करेंगे, ये आज इसको छोटा मान रहे हैं बच्चे, देखो इतना जोर से लोग दोबारा प्रोग्राम मांग रहे हैं।
अच्छा, आपने कहा कि भीड़ होती है, बाहर से लोग बुला लिए जाते हैं, यूपी से बुला लिए जाते हैं, तो थोड़ा सीधा सीधा बोलिए ना, कहाँ से आ जाते हैं और कौन बुला लेता है?
देखो मेरी देखो मैं सीधा टेढ़ा कोई चलता नहीं, मैं सीधा चलता हूँ। मैं तो वन टू वन का आदमी, मैं कभी घुमा के बात नहीं करता। मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगा, हमारा जो समालखा की जनता का जो है, आप देख लेना, कम से कम जो लोगों ने वायदा किया चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को समालखा में उसने सवा लाख वोटों का, ये एक तरफा आंधी है। आप घूम लीजिए, आप ये जितने भी आदमी खड़े हैं और जाकर धीरे सौ आदमी पूछोगे तो नब्बे आदमी कहता धर्म सिंह धर्मा बनेगा भाई, धर्मा बनेगा भाई। तो मुझे बड़ी खुशी होती है अपना अपन बच्चे किसी से पूछ लो, आज एक लहर है। क्यों मैंने आप पंचायत आप चौपाल में मैंने कहा देखो भाई, बेईमानी नहीं करना। नौ से चौदह मेरी सरकार रही, दस साल विपक्ष रहा। जो कैंडिडेट मैदान, चुनावी मैदान में है, एक दस साल राज किया, एक ना पाँच साल राज किया, कोई नई नहीं है, बढ़ते हुए हैं। मैंने जो कार्यकाल, मैंने एक पंपलेट बनाया अपना, मैंने जो काम किए नौ से चौदह में, college, hospital, CSC, stadium, power house, ITI, Kendriya Vidyalaya, Kasturba Gandhi Vidyalaya, पुल, सड़कें, देश भर का डेवलपमेंट करने किया और करीब योग्यता के आधार साढ़े बाईस सौ बच्चे नौकरी लगे। मैंने कहा था भाई बेईमानी मत करना, ईमानदारी से वोट डालना, जो कैंडिडेट है उनका सम्मान करना, इज्जत करना। उनसे चौपाल में आके आए या उनके कार्यकर्ता पूछे भाई तुमने अपने कार्यकाल में काम किया, अपना रिपोर्ट कार्ड दे दो, वोट देंगे जब। मैं अपना रिपोर्ट कार्ड हर चौपाल में दे रहा हूँ जो मैंने काम किए हैं। और यहाँ तक भी कहता हूँ जो उन कैंडिडेट के कार्यकर्ता है मेरे भी कार्यकर्ता है, मेरा पंपलेट लेकर भी हमारे नेता ये काम करें और तुम अपने नेता के काम बता दो, तुम्हारे ज़्यादा हो तो हम तारा वोट डाल देंगे, हमारे ज़्यादा हो तो तुम हमारा वोट डाल देंगे। हम तो चैलेंज करते हैं, छुट्टी देते हैं काम के ऊपर, ढकोसलेबाजी हमें आती नहीं। साढ़े बाईस सौ करीब हमारे सरकार में योग्यता के बच्चे लगे थे। मैं कहूँ उनके राज में साढ़े बाईस भी लगे हों तो वोट उनको दे देना। मैंने सौ परसेंट काम किए, उनका पाँच परसेंट भी कराया हो तो उनको दे देना। ईमानदारी से काम करना, किसी का हक मत खाना। और रात को जो मैंने आपसे बातें कही, रात को सोचना, लेटना, तुम्हारा भला और तुम्हारे बच्चों को रोजगार कौन दे सकता, ये सोच के वोट डालना।
जिस तरह से भाजपा की लिस्ट आई और उसके बाद बगावती सुर दिखे, फिर कांग्रेस ने इस चीज़ को भांप लिया और लिस्ट आने में काफ़ी समय लगा और इतने ज़्यादा बगावत भी नज़र नहीं आई कहीं कि बहुत बड़ी कोई बगावत हुई हो। यहाँ तक तो भाजपा में रामविलास शर्मा एक बहुत बड़े नेता ब्राह्मणों के हैं, वो भी पार्टी के खिलाफ बगावती सुर पूरे लेकर आ गए हैं और साथ में राव इंद्रजीत भी उनके साथ नजर आते हुए। तो इस बगावत पे समालखा में भी आपने कोई गौर फरमाया कि यहाँ भी जहाँ जहाँ अंदरूनी बगावत हो सकती है उनसे कोई बातचीत करने का कोई तरीका, कोई पाइपलाइन बनाया है कि कैसे उन लोगों को अपनी तरफ कर लिया जाए?
देखिए, बगावत तो समालखा में, समालखा में बगावत कहाँ थे जिसके पल्ले कुछ होता है, जिनके पल्ले कुछ नहीं बगावत क्या होगी, पहली बात तो ये है जी भाई उनके पल्ले कुछ नहीं है। अरे मैं दावे से कह सकता हूँ, गांव में जो नेता कैंडिडेट बुला बुला के फोन करा करा रिश्तेदारों से मेरा एक प्रोग्राम ले ले, जिस नेता को एक गांव में एक प्रोग्राम करने के लिए भी कोई निमंत्रण नहीं दिया जाता, तो मुझे सोचना उसको मैदान में रहने का मुझे लगता कोई अधिकार नहीं।
चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, आज नामांकन हो चुके हैं, सभी प्रत्याशी अपना अपना नामांकन कर चुके हैं और अब चुनाव एक तरह से खुल चुका है कि आगे आने वाले समय में किस तरह का चुनाव रहेगा ये आप सभी के सामने रहेगा। अब तक के लिए इतना ही। मैं हूं रोहित शर्मा, आप देख रहे हैं हिंदुस्तान नाइन। जय हिंद।